प्यारे बच्चों, नमस्कार। अपन देख रहे थे अनुच्छेद 118 उसके तहत अपन पढ़ रहे थे मोशन। अभी लास्ट फ़ाइल के अंदर अपन ने देखा था अविश्वास और विश्वास प्रस्ताव, इसमें अपन देखेंगे धन्यवाद प्रस्ताव से। ठीक है, motion of thanks, motion of thanks. तो देखो, धन्यवाद अपन कब देते हैं? धन्यवाद अपन तब देते हैं जब अपने को किसी ने कोई चीज़ दी हो तो बदले में अपन धन्यवाद देते हैं, तभी देते हैं अपन धन्यवाद, थैंक्स. ठीक है, कहने मतलब फ्री में नहीं देते हैं थैंक्स अपन, है ना। तो किसी चीज़ के बदले में देते हैं अपन थैंक यू, धन्यवाद। ठीक है, तो बदले में कैसे, किसके बदले में अभी वोट ऑफ़ थैंक्स आता है, धन्यवाद प्रस्ताव किस किसके बदले में थैंक्स देते हैं? तो देखो क्या होता है शुरू में, याद रखो वर्ड शुरू में, शुरू में, शुरू में कैसे, अभी शुरू में दो जगह है। जैसे मानो कि नई लोकसभा का गठन हुआ है, जैसे मानो 2024 में लोकसभा के अपने चुनाव होंगे, नई लोकसभा गठित होगी, ठीक है ना, अट्ठारहवीं लोकसभा गठित होगी, अभी सत्रहवीं चल रही है, तो 2024 में होंगे अट्ठारहवीं लोकसभा के चुनाव। फिर चुनाव होने के बाद जो पहली बार सदन मिलेगा, मतलब लोकसभा के सदन नवनिर्वाचित सदस्य मिलेंगे, तो वो जो पहला सदन है नवनिर्वाचित लोकसभा का, उसको और हर कैलेंडर वर्ष के जो पहला सत्र होता है उसका पहला दिन, जैसे अभी कैलेंडर वर्ष 2023 चालू हो गया, अब बजट सत्र चालू होने वाला है जनवरी के अंदर लास्ट वीक में, तो साल का पहला सत्र होएगा, बजट सत्र होता है, उसके पहले दिन राष्ट्रपति संबोधित करते हैं सदन को, ठीक है ना, ऐसे, ठीक है। अब इसमें क्या है मैं बताऊं, अब जैसे पहला सत्र भाई, तो लोकसभा का पहला सत्र होता है, लेकिन वो एक तरह से वो ज्वाइंट सिटिंग होती है और दोनों हॉलों को एक साथ संबोधित करते हैं राष्ट्रपति। कब? एक तो नई लोकसभा के पहले सत्र में, है ना, नई लोकसभा का पहला सत्र, और दूसरा प्रत्येक साल का पहला वर्ष, पहला सत्र, है ना, लोकसभा चुनाव के बाद नई लोकसभा का पहला सत्र, ठीक है, और हर साल पहला सत्र का पहला दिन राष्ट्रपति संबोधित करते हैं, ठीक है। तो मैंने बताया शुरू ध्यान रखो, शुरू में क्या आ गया अपने, शुरू तो एक तो वो शुरू, कौन सा शुरू कि लोकसभा शुरू हुई तो लोकसभा शुरू हुई तो उस लोक पहली लोकसभा का मतलब नवनिर्वाचित लोकसभा का पहला सत्र, ठीक है ना, और दूसरा हर साल, अब जैसे लोकसभा पाँच साल चलेगी, चौबीस सौ उनतीस, ठीक है, तो चौबीस में जो पहला सत्र होगा वो तो करेंगे, करेंगे ही करेंगे, फिर पच्चीस में जब कैलेंडर न्यू ईयर मनाएँगे अपन एक जनवरी पच्चीस, तो जनवरी के लास्ट वीक के अंदर पहला सेशन होएगा, उसको करेंगे। जनवरी छब्बीस, दो हजार छब्बीस में वो पहला सेशन होएगा 2026 का, वर्ष 2026 का, उसको संबोधित करेंगे, सत्ताईस को अट्ठाईस, ऐसे हर वर्ष, ठीक है। तो ये दो दो शुरुआत जो है ये अपन को ध्यान में रखनी है, लोकसभा की शुरुआत में और वर्ष की शुरुआत में, ये इसका माइक्रो है, लोकसभा की शुरुआत और वर्ष का शुरुआत राष्ट्रपति संबोधित करते हैं। तो संबोधन में क्या होता है, राष्ट्रपति काफी चीजें सदन में बोलते हैं, तो वो जो बोल गए फिर उसके ऊपर तीन चार दिन बाद, तीन चार दिन तक सदन में चर्चा होती है कि राष्ट्रपति ने जो बोला सफलता है सफलता है सरकार की, उन पर चर्चा होती है, और फिर बाद में मतदान होता है, ठीक है ना, और फिर अंत में ये वोट ऑफ थैंक्स पारित होता है। वोट ऑफ़ thanks का मतलब ठीक है, राष्ट्रपति ने समय निकाला, ये चीज़ें हमें बताई, आगे का मार्गदर्शन दिखाया, हमारे असफलता बताई, सफलताओं के लिए हमें तब पीठ थपथपाई, असफलताओं के लिए हमें बोला और अच्छा करना है, इसके लिए राष्ट्रपति जी का धन्यवाद। ये होता है वोट ऑफ़ thanks ठीक है ना? तो आर्टिकल नंबर 87 87 ये कहता है कि 87 के तहत यह प्रावधान है कि राष्ट्रपति नवनिर्वाचित लोकसभा, है ना, नवनिर्वाचित लोकसभा का पहला सत्र और प्रत्येक वर्ष के पहले सत्र में संसद के संवेद सदन, है ना, house assemble together. Article number 87 ये में जो वर्ड यूज़ है वो है संवेद सदन से हाउस असेंबल टुगेदर। और 108 के अंदर है अपने ज्वाइंट सिटिंग, संयुक्त बैठक, ठीक है ना। तो अपन 87 के तहत है क्या, नवनिर्वाचित लोकसभा का पहला सत्र, तो नवनिर्वाचित लोकसभा और प्रत्येक वर्ष के, है नवनिर्वाचित लोकसभा का पहला सत्र और प्रत्येक वर्ष के पहले सत्र, है ना, नवनिर्वाचित लोकसभा का पहला सत्र और प्रत्येक वर्ष का पहला सत्र। तो पहला सत्र किस किस का है? एक तो नवनिर्वाचित लोकसभा का और एक प्रत्येक वर्ष का पहला सत्र, ठीक है ना। नवनिर्वाचित लोकसभा का पहला सत्र और प्रत्येक वर्ष का पहले सत्र को राष्ट्रपति संबोधित करते हैं। ये किसमें लिखा? आर्टिकल नंबर 87 में लिखा है। फिर क्या है इस प्रस्ताव पर, है ना, राष्ट्रपति जी बोल गए सारा, इस प्रस्ताव पर सामान्य तीन से चार दिन तक चर्चा होती है, जो राष्ट्रपति जी ने चर्चा प्रस्ताव संबोधित किया वो। इस दौरान विपक्ष द्वारा सरकार की नीतियों की आलोचना भी की जाती है। चर्चा के अंदर प्रधानमंत्री के द्वारा जवाब दिया जाता है, है ना, प्रधानमंत्री द्वारा, क्योंकि भाई सदन का नेता तो वही है ना लोकसभा का, अगर लोकसभा से है तो। अभी देखेंगे अपन सदन में नेता कौन कौन। फिर प्रस्ताव पर चर्चा के बाद मतदान भी होता है, यदि मतदान में सरकार पराजित होता है तो सरकार के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाया जा सकता है। भाई ये तो प्रधानमंत्री का एक नैतिक कर्तव्य है ना, तो अगर इस, इस छोटे से एक नैतिक कर्तव्य में वो नहीं पास करा पा रहे उस प्रस्ताव को, तो उसका मतलब बहुमत नहीं है। फिर एक सौ अट्ठानवे के तहत अविश्वास प्रस्ताव लाया जाता है, जैसे अभी मैंने दिखाया था अट्ठाईस बार अभी तक ला चुके हैं, छब्बीस बार सरकारें बची, दो बार गिरी। ठीक है, तो ये था अपना धन्यवाद प्रस्ताव, मोशन ऑफ़ thanks. थोड़ा सा पेज खाली रहेगा। फिर सातवां हो गया, फिर आठवां अपन देखते हैं निंदा प्रस्ताव। तो निंदा तो देखो जैसे अपन काम होता है, निंदा अगर कॉमन सेंस, निंदा को अपने एक बार कॉमन सेंस में देखो आप, अपन कहते छी छी निंदा करते छी छी क्या यार तुम यार इतना सभी नहीं कर सकते, तो सी सी छी छी है ना, तो निंदा प्रस्ताव सेंसर मोशन। तो अब सेंसर मोशन की जब अपन तुलना करते हैं ना अविश्वास प्रस्ताव से, तभी अपन को ये इसका कॉन्सेप्ट क्लियर होता है। ठीक है, तो देखो निंदा प्रस्ताव सेंसर मोशन यह किसी एक मंत्री के विरुद्ध लाया जाता है, जबकि अविश्वास प्रस्ताव देखा अपन ने ये पूरे मंत्रिमंडल को के विरुद्ध सामूहिक रूप से लाया जाता है। क्यों? क्योंकि मंत्रिमंडल सामूहिक रूप से उत्तरदायी होता है लोकसभा के प्रति। फिर क्या है, यह मंत्री परिषद की कुछ नीतियों का कुछ नीतियों का कार्य के खिलाफ निंदा के लिए जाता है। यह मंत्री परिषद की लोकसभा में विश्वास के निर्धारण हेतु लाया जाता है। ये तो किसी मंत्री की नीति या कार्य की आलोचना करता है निंदा प्रस्ताव तो ठीक है, मंत्री जी इतना भी नहीं कर सकते, बीमार लोगों को ऐसे ऐसे जो भूखे मारे उन्होंने खाना भी नहीं खिला सकते, ये तो। और अविश्वास प्रस्ताव बहुमत जांचने के लिए होता है कि लोकसभा में सरकार को या मंत्रिपरिषद को बहुमत है या नहीं है, ठीक है। फिर क्या लोकसभा में इसे स्वीकार करने का कारण बताना अनिवार्य होता है कि भाई किस कारण से निंदा कर रहे हो ये तो बताओ। और जबकि इसके अंदर तो कोई कारण बताना अनिवार्य नहीं है, ये तो सेल्फ कंटेंट है अपने आप में कि भाई विश्वास ही नहीं है इसलिए हमें विश्वास प्रस्ताव लिया, मतलब बहुमत ही नहीं है, बहुमत ही नहीं है सरकार को इसलिए लिया है हम तो लोकसभा के अंदर। यूँ यह लोकसभा में पारित हो जाए तो संबंधित मंत्री या मंत्री मंत्रिपरिषद को त्यागपत्र देना आवश्यक नहीं होता है, ठीक है, बस निंदा ही समझी जाती है, जबकि यहाँ पे मंत्रिपरिषद का त्यागपत्र देना आवश्यक होता है। लेकिन लोकसभा का विखंडन हो या नहीं हो, लोकसभा डिसॉल्व हो या नहीं हो, ये राष्ट्रपति के सुविवेक पर निर्भर करता है, जैसे अपन ने वीपी सिंह और चंद्रशेखर वाले मामले में देखा, ठीक है। तो निंदा प्रस्ताव ये इतना ही है। तो अब निंदा प्रस्ताव में जो सम, मैंने आपको बताया था चार प्रस्ताव ऐसे हैं जो सिर्फ़ लोकसभा में आ सकते हैं, उसमें ये एक मैंने आपको बताया था। और बाकी कौन कौन से थे? स्थगन, अविश्वास, विश्वास, निंदा और एक कटौती प्रस्ताव जो 117 में अपन ने पढ़ा है, पीईटी, पॉलिसी कट, इकोनॉमी का टोकन कट, ठीक है। तो ये था अपना निंदा प्रस्ताव, सेंसर मोशन। तो इस फ़ाइल में अभी अपन ने पहले तो क्या देखा, सात नंबर पे पहले अपन ने देखा निंदा, उसके पहले देखा धन्यवाद, उसके बाद निंदा। नेक्स्ट अपन देखते हैं अनियत नो, अनियत दिवस प्रस्ताव, है ना, इसमें प्रस्ताव और जोड़ लेना, अनियत दिवस प्रस्ताव, नो डे या कोमा लगता है इसमें, no day yet named motion, अनियत अनियत दिवस प्रस्ताव, है ना, मोशन है, ठीक है। देखो क्या होता है, यह एक ऐसा प्रस्ताव होता है जिसे अध्यक्ष चर्चा के लिए बिना तिथि निर्धारित किए रखता है, है ना। किसी ने मुद्दा दे दिया कि साहब ऐसे ऐसे वहां लोग परेशान हो रहे हैं तो इस पर चर्चा होनी चाहिए, तो लोकसभा स्पीकर ने बताया नहीं कि कब होगी चर्चा, बस वो पर्ची ली और अपने जेब में रख ली कि हाँ ठीक है मेरे पास है और मैं देखता हूं कि कौन सा दिन इस पे अपन, है ना। तो कोई डे निश्चित नहीं किया उन्होंने। फिर कभी भी जब पीठासीन अधिकारी को लगता है कि चलो ठीक है आज अपन अनुकूल माहौल है तो उसको बता सकते हैं चर्चा के लिए। तो बता अनियत दिवस, अनियत दिवस है ना, आपने नियत मतलब निश्चित नहीं किया कोई दिवस किस दिन इस पे चर्चा होगी, है। No day yet named motion, day fix नहीं किया लेकिन फिर भी वो मोशन को कभी भी स्पीकर रखवा सकते हैं ऐसे, है ना। अध्यक्ष सदन के नेता से चर्चा करके या सदन की कार्य मंत्रणा समिति की अनुशंसा पर इस प्रकार के लिए कोई दिन या समय निश्चित करता है। निश्चित नहीं है, हाँ स्पीकर को जब लगेगा सदन के नेता से डिस्कशन कर लेगा और कार्य मंत्रणा जो समिति है, ठीक है, अफेयर समिति, उसे समय डिस्कशन कर लेंगे और जब सही लगेगा तब अध्यक्ष इसको रखवा देंगे सदन, ठीक है। ये हो गया, दोनों सदनों में आ सकता है ये।
ठीक है, फिर होता है विलंबकारी प्रस्ताव, डिलेटरी motion, है ना, डिलेटरी मतलब डिले करना ही इसका मकसद है कि सदन में जो कार्रवाई चल रही है उसको थोड़ी देर के लिए रोका जाए, डिले किया जाए, विलंब किया जाए। यह किसी विधेयक प्रस्ताव संकल्प पर जारी बहस प्रस्ताव पर जारी बहस अथवा चर्चा का स्थगन प्रस्ताव है अथवा विचारार्थ किसी कार्य की प्रगति को, या मतलब ये यूँ है, पर जारी बहस अथवा चर्चा का स्थगन प्रस्ताव है, है ना, कि ये जो चर्चा चल रही है उसका स्थगन किया जाए अथवा विचारार्थ किसी कार्य की प्रगति को धीमा करने अथवा विलंब करने के लिए प्रस्तुत किया जाता है, है ना। जो किसी विधेयक प्रस्ताव संकल्प जो बहस चल रही है उसको विलंब करना, बहस धीमा करना, उसकी रफ्तार धीमा करना। यह किसी सदस्य द्वारा किसी प्रस्ताव के पेश होने के बाद किसी भी समय लाया जा सकता है। प्रस्ताव पर चर्चा इस प्रस्ताव में अंतर्निहित विषय पर ही सीमित रखी जाती है। यदि लोकसभा अध्यक्ष सभापति की राय में ऐसा प्रस्ताव सदन में सदन के नियमों का दुरुपयोग है तो वह प्रश्न कर सकते हैं अथवा प्रश्न पूछने वाले से मना कर सकते हैं, है ना। मतलब इसका औचित्य सिद्ध होना चाहिए। ठीक है भैया, आप लेके तो आ रहे हो, बहुत अच्छी बात है, ठीक है, लेकिन औचित्य सिद्ध करो, क्यों डिले करना चाहते हो? तो ये कब लाया जाता है? जैसे मैं आपको बताऊं, जैसे मान लो कि आज जैसे मान लो कोई बिल पास होने वाला है, ठीक है ना, लेकिन कोई रिपोर्ट, नीति आयोग की कोई रिपोर्ट आनी बाकी है और जो आजकल में आने वाली है, ठीक है ना, तो उस नीति का बहुत ज्यादा प्रभाव, उस नीति का जो निर्णय होगा ना उसका बहुत ज्यादा प्रभाव पड़े, उस मतलब वो जो रिपोर्ट आने वाली है ना नीति आयोग की, उसका बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ेगा जो विधेयक सदन में अभी जिस पर चर्चा चल रही है। तो सदस्य ये लाता है कि अजय साहब एक दिन और रुक जाओ, इतने दिन रुक गए तो एक बार वो रिपोर्ट आ जाना तो उसमें आंकड़े क्या बोलते हैं, फिर इस बिल में आप अपन और चेंज कर देंगे, क्या दिक्कत है, तब ये लाया जाता है विलंबकारी प्रस्ताव। जैसे मान लो भुखमरी की रिपोर्ट नीति आयोग देने वाला है कि इन इन राज्यों के अंदर भुखमरी ज्यादा है, जैसे बीमारू राज्य है, तो मान लो संसद ने बीमारू राज्यों में जो कोटा है वो घटा दिया, मतलब आपने यूँ मान लो कि खाद्य खाद्य सुरक्षा का जो कोटा वो घटा दिया, तो संबंधित वो सदस्य जो विलंबकारी प्रस्ताव लाता है वो बोलेगा कि साहब अभी भुखमरी पे रिपोर्ट आने वाली है नीति आयोग की आजकल में, तो एक बार इस विधेयक को रोक लो, चर्चा इस पर रोक लो, वो रिपोर्ट आ जाने तो, तो देखो तो सही कि बीमार राज्यों में भुखमरी घटी है बढ़ी है। तो हो सकता है कि बीमार राज्यों में भुखमरी बढ़ी हो और आप इधर ये खाद्य सुरक्षा का कोटा घटा रहे हो बीमार राज्य में, तो गड़बड़ है कि नहीं है ऐसे। तो ये मकसद होता है विलंबकारी प्रस्ताव का कि दो दिन रुक जाओ, इतने दिन रुक गए, कहते ना अपन इतने दिन रुक गए तो यार एक दिन और सही आ जाना, तो रिपोर्ट देख लेते हैं उसके अंदर क्या आता है, फिर कर लेंगे आगे चर्चा। तो औचित्यपूर्ण होना चाहिए, ऐसे नहीं कि बस नहीं नहीं मेरे को डिले करना, ऐसे औचित्य सिद्ध होना चाहिए, ठीक है। ये दसवां हो गया। तो ऐसे अपन ने टोटल दस प्रस्ताव देखे, दस प्रस्ताव मोशंस देखे अपन ने, जो कि संसदीय कार्य प्रणाली को बहुत ही महत्वपूर्ण, संसदीय कार्य प्रणाली में बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं और फिर क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो अपन ने कैसे कैसे सबसे पहले देखा अपन ने समापन, ठीक है ना, समापन मतलब क्लोजर मोशन। उसके बाद अपन ने देखा विशेष अधिकार प्रस्ताव, देन देखा अपन ने स्थगन प्रस्ताव, ध्यान आकर्षण प्रस्ताव, स्थगन एडजॉर्नमेंट, स्थगन को काम रोको प्रस्ताव भी बोलते हैं, एडजॉर्नमेंट मोशन, ठीक है। फिर देखा अपन ने ध्यान रोको प्रस्ताव, फिर अविश्वास विश्वास, ठीक है, अविश्वास विश्वास छह हो गए। फिर सातवें नंबर पे अपन ने देखा धन्यवाद, आठवें पे निंदा, नौवें में अनियत दिवस प्रस्ताव और दसवें के अंदर अपन ने देखा विलंबकारी डिलेटरी मोशन। तो ऐसे ये दसों हैं, इनको कैसे भी करके क्लब करके आप कर लो। अच्छा ये रहेगा कि दो दो के रूप में रखो तो उससे अच्छे याद रहेंगे, है ना। जैसे क्या, समापन विशेषाधिकार, स्थगन ध्यान आकर्षण, अविश्वास विश्वास, फिर धन्यवाद निंदा, अनियत और नियत, अनियत और विलंबकारी। ऐसे एक दो बार रिवीजन करो, याद हो जाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है इनमें, है ना। और माइक्रो के रूप में जैसे मैंने आपको बताया, उनको माइक्रो के रूप में रिवीजन करो अच्छा, तो उससे और अच्छा होगा। फिर इसके बाद क्या मेरे प्यारे बच्चों, जैसे सदन की प्रक्रिया चलती है तो उसमें ये दो तीन चीजें और इंपॉर्टेंट है जो अपने को जाननी सुननी समझनी है। प्रकृति संबंधी प्रक्रिया संबंधी अन्य नियम है कुछ। देखो एक ये आएंगे एक दो मतलब ग्यारह बारह तेरह चौदह दस तक तो अपन ने प्रस्ताव देख लिए। ग्यारह में औचित्य प्रश्न पॉइंट ऑफ ऑर्डर, फिर आधे घंटे की चर्चा, अल्पकालिक या दो घंटे की चर्चा, मतलब दो घंटे तो होती ही होती है चर्चा, अधिकतम दो घंटे। फिर नियम एक सौ चौरासी व एक सौ तिरानवे के अंतर्गत, ये बहुत न्यूज में रहता है, एक सौ चौरासी व तिरानवे देखेंगे अपन कि जैसे सरकार तो बोलती है कि एक सौ चौरानवे में कराओ डिस्कशन, विपक्ष बोलता है नहीं हमको तो एक सौ तिरानवे, मतलब विपक्ष बोलता है एक सौ चौरासी में कराओ, सरकार बोलती है नहीं एक सौ चौरासी में नहीं कराएंगे, एक सौ तिरानवे में कराएंगे। ऐसे तो अभी अपन देखेंगे कैसे, ठीक है ना, यूं कि दोनों में क्या फर्क है, क्यों कोई बोलता है एक सौ चौरासी में कराओ, कोई बोलता है एक सौ तिरानवे में कराओ, तो दोनों में क्या फर्क है देखेंगे। फिर नियम तीन सौ सतहत्तर के अंतर्गत चर्चा क्या होती है, जैसे स्पीकर कई बार बोलते हैं, ठीक है। इन तीनों बिंदुओं पर चर्चा करते हैं। औचित्य प्रश्न आधा घंटा, अल्पकालिक मतलब दो घंटा, और फिर ये दो नियम है एक सौ चौरासी, एक सौ चौरासी, एक सौ तिरानवे, तीन सौ सतहत्तर। तो सबसे पहले देखते हैं अपन औचित्य प्रश्न। औचित्य प्रश्न, औचित्य प्रश्न देखो क्या होता है, औचित्य जैसे अपन बोलते हैं ना औचित्य, यार इस चीज का औचित्य क्या है ये तो बता दो, पॉइंट ऑफ ऑर्डर है ना, औचित्य क्या है। तो देखो क्या होता है, जब सदन संचालन, जब सदन संचालन के सामान्य नियमों का पालन नहीं करता है, है ना, यह कोमा लगा लो यूं, जब सदन संचालन के सामान्य नियमों का पालन नहीं करता है, कोई उठ रहा है, कोई आ रहा है, कोई जा रहा है, ठीक है भाई यार ये क्या नियम है, कोई बोल रहा है तो कोई सुन नहीं रहा है, आधे लोग तो सो रहे हैं। तो सदन जब संचालन के नियमों का पालन नहीं करता, कोरम एक बटा दस होना चाहिए सदन की क्षमता का, वही कोरम ही नहीं और कार्रवाई चल रही है, तो ये है ना, नियमों का पालन नहीं करता तो एक सदस्य उचित प्रश्न के माध्यम से सदन का ध्यान आकर्षित कर सकता है। यह सामान्यतः विपक्षी सरकार द्वारा, विपक्षी सदस्य द्वारा सरकार पर नियंत्रण के लिए उठाया जाता है। यह सदन का ध्यान आकर्षित करने की एक असाधारण युक्ति है, क्योंकि यह सदन की कार्रवाई को समाप्त करती है। औचित्य प्रश्न में यद्यपि किसी तरह की बहस की अनुमति नहीं होती है ना, लेकिन कार्रवाई को समाप्त कर देती है यदि पास हो जाता है।
ठीक है ना? तो जब बात इतनी सी सदन जो है ना, वो सदन की प्रक्रियाओं के अनुरूप नहीं चल रहा, है ना? सदन जो है, संचालन के जो नियम है, संचालन में procedure of rules of procedure जो है, उसके अनुरूप नहीं चल रहा है। स्पीकर ने बोलने की अनुमति नहीं दी और आप चालू हो गए। है कि नहीं? तो संचालन के नियमों के अनुरूप चलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नहीं चलता जब कोई भी सदस्य है तो औचित्य के प्रश्न के माध्यम से सदन का ध्यान आकर्षित कर सकता तो ये पॉइंट ऑफ़ ऑर्डर हो गया। औचित्य समझ गए आप? औचित्य यार, क्यों बोल रहे हो फालतू में? औचित्य क्या जब तुम्हें बोलने का अनुमति नहीं दी है? तो ये। ठीक है, फिर नेक्स्ट अपन देखते हैं इसके अंदर। नेक्स्ट अपन देखते हैं आधे घंटे की चर्चा हाफ़ एन आवर डिस्कशन आधा घंटा आधा घंटा ही होता है, ठीक है ना? तो आधे घंटे तक चर्चा के लिए, ठीक है? तो क्या देखो, लोकसभा के प्रक्रिया नियम संचालन एक पचपन में इसका उल्लेख है। इसके लिए महासचिव को तीन दिन पहले का नोटिस देना होता है। महासचिव मतलब लोकसभा सेक्रेटरीट का जो सेक्रेटरी होता है वो, उसको तीन दिन पहले का नोटिस देना होता है कि ठीक है, आधे घंटे की चर्चा। ये क्या है? यदि किसी सांसद को तारांकित और अतारांकित प्रश्न के माध्यम से पूर्ण सूचना प्राप्त नहीं हुई है तो आ, तो तो नहीं हुई अथवा प्रश्न का उत्तर अस्पष्ट है तो इसके तो इसके लिए अल्पकालिक चर्चा आयोजित की जा सकती है। स्टार्ट क्वेश्चन जिसका मौखिक जवाब, अनस्टार्ड है तारांकित जिसका लिखित जवाब दिया गया, ठीक है ना? शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन पूछा, लेकिन इनसे जवाब, इन, इनसे जवाब, इनके जवाब से विपक्षी विपक्षी सदस्य संतुष्ट नहीं हुआ या जानकारी अपूर्ण मिली प्रश्नों से तो आधे घंटे की चर्चा के तहत वो उसी मुद्दे को वापस उठा सकता है। बशर्ते तीन दिन पहले लोकसभा सेक्रेटरी को उन्होंने अपनी ये एप्लीकेशन अर्जी दी हो। इसका समय सायकाल साय साढ़े पाँच से छह होता है तो आधे घंटे हो गया ना देखो, आधे घंटे की चर्चा। यह एक सप्ताह में तीन दिन उपलब्ध, और ये तीन दिन उपलब्ध आयोजित उपलब्ध हटा दो, है ना, ये एक सप्ताह में तीन दिन आयोजित की जाती है, ठीक है, उपलब्ध हटा दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो एक सप्ताह में तीन दिन ऑलमोस्ट लास्ट जो तीन दिन होते हैं उन दिन आयोजित की जाती है। पांच, साढ़े पांच से छह का टाइम होता है, तीन दिन पहले का नोटिस दिया होना चाहिए लोकसभा सेक्रेटरी को। और किस तरह के मुद्दे, जिन ऐसे मुद्दे जिनका कि प्रश्न मतलब तारांकित अतारांकित और शॉर्ट नोटिस प्रश्न से संतुष्ट जवाब नहीं आया वो, उन मुद्दों को अपन आधी घंटा की चर्चा में उठा सकते हैं, ठीक है। ओके, <clears throat> नेक्स्ट अपन देखते हैं अल्पकालिक चर्चा, दो घंटे की चर्चा। अभी देखिए अपन ने आधे घंटे की, अब देखते हैं दो घंटे की चर्चा। इसका नियम एक सौ तिरानवे में उल्लेख है, ठीक है, लोकसभा के संचालन नियम एक सौ तिरानवे में उल्लेख है। कौन सी? दो घंटे की चर्चा। देखो दो घंटे की चर्चा में ना अंक दो शब्द का बहुत ज्यादा महत्व है। क्या है देखो मैं आपको बता देता हूं पहले कि दो घंटे की चर्चा, इसमें दो का महत्व क्या, दो तो इसमें अपने समर्थक चाहिए, ठीक है, दो समर्थक चाहिए। एक सप्ताह में ज्यादा से ज्यादा ना, एक सप्ताह, एक सप्ताह में ज्यादा से ज्यादा दो मुद्दे इसके तहत उठाए जा सकते हैं। और जो चर्चा के लिए जो समय है तो वो अधिकतम है दो घंटे। तो ये है अपने दो घंटे की चर्चा, समर्थक दो, एक सप्ताह में दो और चर्चा दो घंटे, नियम एक सौ तिरानवे।
ठीक है ना, इसके तहत सार्वजनिक महत्व के किसी मुद्दे, मुद्दा तो सार्वजनिक महत्व का उठाया जा सकता है, को सदन में उठाया जा सकता है। इसके लिए प्रस्तावों को दो अन्य सांसदों का समर्थन चाहिए, समर्थक आगे दो। मामले को उठाने का कारण भी बताना होता है, ये तो है ही ना भैया कि चर्चा किस पर करेंगे। स्पीकर के द्वारा एक सप्ताह में अधिकतर दो दिन इस चर्चा के लिए आवंटित किए जा सकते हैं, है ना, अधिकतम दो दिन, एक सप्ताह में अधिकतम दो दिन इस पे मतलब इस तरह के प्रस्तावों पर चर्चा हो सकती है। एक सप्ताह से मतलब ये था, ठीक है ना, एक सप्ताह में अधिकतम दो दिन इस तरह के, दो, दो दिन इस तरह के प्रस्ताव पर चर्चा के लिए रखे जा सकते हैं, ठीक है ना। फिर क्या है, इसे दो घंटे की चर्चा इसलिए कहते हैं क्योंकि इस तरह की चर्चा के लिए दो घंटे से अधिक का समय नहीं लगता है। चर्चा के अंत में मतदान नहीं होता है, मंत्री द्वारा संक्षिप्त उत्तर दिया जा सकता है, ठीक है। तो ये आपने दो घंटे की चर्चा, समर्थक मतलब नियम एक सौ तिरानवे समर्थक दो, एक सप्ताह में अधिकतम दो दिन इस तरह की चर्चा के लिए रखे जाते हैं और चर्चा के लिए अधिकतम दो घंटे, तो दो, दो दिन रख सकते हैं, तो दो और दो चार घंटे चर्चा हुई टोटल ऐसे मुद्दों एक सप्ताह में, ठीक है। तो ये था अपना शॉर्ट नोटिस, सॉरी अल्पकालिक चर्चा, short duration discussion. Short notice तो क्वेश्चन होता है, तारांकित, अतारांकित और अल्प, अल्प सूचना प्रश्न, और ये शॉर्ट अल्पकालिक चर्चा आई है, शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशन दो घंटे की, ओके। फिर देखो एक ये जो है ना नियम एक सौ चौरासी और एक सौ तिरानवे, ये बहुत ज्यादा न्यूज में रहता है, ठीक है ना। तो समय समय पर जैसे मैंने वो तो नहीं लगाया हाइपरलिंक, लेकिन अपन देखेंगे इसको करंट में भी आता है, ये बहुत न्यूज में रहता है, ठीक है ना। इसमें क्या होता है, देखो नियम एक सौ चौरासी पढ़ लेते हैं अपन, नियम एक सौ चौरासी और एक सौ तिरानवे में क्या अंतर है, ठीक है ना। कई बार विपक्ष बोलता है कि एक सौ चौरासी के तहत हमें इसमें कार्रवाई चाहिए, सरकार बोलती है नहीं एक सौ तिरानवे में। ऐसा क्यों है? क्योंकि एक सौ चौरासी के तहत जो है वो वोटिंग, वोटिंग एक सौ चौरासी के तहत होती है, वोटिंग एक सौ तिरानवे के तहत वोटिंग नहीं होती, ठीक है ना। तो वोटिंग होने पे तो क्या बिल्कुल कच्चा चिट्ठा क्लियर हो जाता है कि वही कौन किधर है, ऐसे। तो देखो लोकसभा के प्रक्रिया संचालन नियम, संचालन नियम के नियम एक सौ चौरासी में उल्लिखित है। स्पीकर की अनुमति के बाद किसी सार्वजनिक महत्व के मुद्दे पर इस प्रकार द्वारा उठाया जा सकता है। चर्चा के लिए निर्धारित समय पर स्पीकर द्वारा निश्चित किया जाता है। चर्चा के अंदर में मतदान का प्रावधान है, ठीक है। एक सौ चौरासी में आ गया ना, मतदान का प्रावधान है। अब देखो क्या है, the much awaited Lokpal debate had had to be deferred amidst amidst pandemonium. Congress was a Congress Congress was a short duration discussion. Congress wanted है ना, Congress wanted short short discussion under rule 193 while BJP है ना, बीजेपी उसमें विपक्ष में, ठीक है, लोकपाल विधेयक के रूप में, ये बीजेपी उसमें विपक्ष में थी जब लोकपाल विधेयक आ रहा था। While BJP wants under rule 184। तो देखा कि सत्तारूढ़ दल जो था कांग्रेस जो था, लोकपाल विधेयक जब लाया गया था तो कांग्रेस की सरकार थी केंद्र सरकार में, ठीक है। तो कांग्रेस तो चाह रही थी कि रूल एक सौ तिरानवे के तहत शॉर्ट आवर डिस्कशन होना चाहिए, जबकि बीजेपी चाह रही थी जो उस समय विपक्ष में थी वो चाह रही थी कि भाई रूल एक सौ चौरासी के तहत डिस्कशन होना चाहिए, है ना। Short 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 duration discussion जो अपन देखा दो घंटे वाला, वो इस रूल एक सौ चौरासी के तहत हो। What are these parliamentary rules and why and what's the difference? Broadly speaking rule 184 allows voting, बस ये ये इसमें जो क्रक्स है ना, वो यही है ये। रूल 184 अलाउज वोटिंग ये है इसमें, ये बहुत क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है है ना, खासतौर पर प्रीलिम्स की दृष्टि से, नियम एक सौ चौरासी। While rule 193 does not hears मतलब इतना अपन को समझने रखने की दिक्कत है कि विपक्ष जो है ना, हमेशा रूल नंबर एक सौ चौरासी के तहत डिस्कशन चाहता है short hand short short hour मतलब शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशन जिसको अपन ने बोला है दो घंटे की चर्चा। वो रूल एक सौ चौरासी के तहत चाहता है। क्यों? क्योंकि एक सौ चौरासी में वोटिंग होती है। और जबकि सरकार जो है, वो चाहती है कि डिस्कशन हो, वो रूल एक सौ तिरानवे के तहत हो, क्योंकि उसमें वोटिंग नहीं होती। तो वोटिंग से तो क्या होता है, कच्चा चिट्ठा क्लियर हो जाता कौन किधर है कि नहीं है। और ऐसे वोटिंग नहीं हो, बस गफलत में आओ मस्तरी तो पता ही नहीं चले कौन क्या मतलब कितने समर्थक है, कितने नहीं है। ऐसे। ठीक है तो एक सौ चौरासी के तहत वोटिंग हो सकती है। मतलब चार याद रखो अंक, चार का अंक, ये वोटिंग अलाउ करता है। तीन का अंक जो है मतलब एक सौ तिरानवे, वो वोटिंग अलाउ नहीं करता है। समझ गए? ये ऐसे ध्यान रखो। चार, यस, तीन, नो। समझ गए? तो ये था एक छोटा सा अपने को एक सौ चौरासी और एक सौ तिरानवे, एक सौ चौरासी में वोटिंग अलाउ होती है। ये अपने को ध्यान रखना, एक सौ चौरासी में वोटिंग अच्छा इसमें आता था हाँ तो एक सौ चौरासी में वोटिंग का प्रावधान है। समझ गए? फिर नेक्स्ट अपन देखते हैं, ये इसी में ही था टाइम्स ऑफ़ इंडिया में जो मैंने बताया ना, अभी ये उसी का ही लिंक है, देख लेना आप एक बार पीडीएफ में। फिर एक होता है नियम तीन सौ सत्तर के के अंतर्गत चर्चा, रूल थ्री सेवेंटी सेवन है ना। ये क्या है देखो, ये भी न्यूज़ में रहता है काफ़ी, है ना। रूल नंबर तीन सौ सतहत्तर, इसको क्या है अपने राज्यसभा के अंदर स्पेशल रूल के, स्पेशल मेंशन के नाम से बोला जाता है। लिखा होगा मैंने, हाँ लास्ट में देखो, राज्यसभा में इस प्रकार की चर्चा का विशेष उल्लेख स्पेशल मेंशन के नाम से जाना जाता है, है ना। रूल नंबर 377 देखो तीन सौ सत्तर क्या है कि जैसे अपन ने और अभी तक काफ़ी चीज़ें देखते, जैसे अपन ने प्रश्न काल देखा, ठीक है, फिर आधे घंटे की चर्चा देखी, फिर शॉर्ट डिस्कशन देखा अपन ने, शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशन देखा अपन ने दो घंटे का, लेकिन उन सभी माध्यमों से मान लो फिर भी इन सभी माध्यमों का यूज़ अपन ने कर लिया या नहीं कर पाए, है ना, तो अपना वो जो प्रश्न है ना वो अनुत्तरित रह गया, अभी अपने क्वेश्चन का जवाब ही नहीं आया, उस मुद्दे पर चर्चा ही नहीं हुई इन माध्यमों से। क्या प्रश्नकाल के माध्यम से आधे घंटे की चर्चा, शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशन, उन माध्यम से चर्चा ही नहीं हो पाई, हुई तो वो अल्पकालिक हुई, मज़ा ही नहीं आया उसके अंदर, निष्कर्ष ही निकला। तो अपन क्या यूज़ कर सकते हैं, अपन यूज़ कर सकते हैं नियम 377, जिसको राज्यसभा में स्पेशल मेंशन कहते हैं। क्या है, लोकसभा के प्रक्रिया संचालन नियम तीन सौ सत्तर में उल्लेखित है, लोकसभा लोकसभा में जिन मुद्दों लोकसभा में जिन मुद्दों को लोकसभा में जिन मुद्दों को प्रश्नकाल प्रश्नकाल आधे घंटे की चर्चा या अल्पकालिक दो घंटे की चर्चा के दौरान नहीं पूछा जा सका, ठीक है ना, अलॉट नहीं हुआ टाइम, ठीक है, आप यहाँ ये समझो, वो मत समझो कि भाई अनुत्तरित रहा, मतलब डिस्कशन नहीं हो पाया, वो मत समझो मतलब कि कि सेटिस्फाई नहीं हुआ, पूछा ही नहीं जा सका। अलॉट किया गया था लेकिन बैठा ही नहीं, समय नहीं मिल पाया, किसी महत्वपूर्ण डिस्कशन चल रहा था वो ही कंटिन्यू रह गया। तो प्रश्न और चर्चाओं के दो आधी घंटा और दो घंटे की चर्चा के द्वारा उसको नहीं पूछा जा सका। ठीक है सेटिस्फेक्शन वाले को रहने देना, बस नहीं पूछा जा सका तो नहीं जा सका, उनको इनके माध्यम से सदन के समक्ष उठाया जाता है। ठीक है ना, प्रश्नकाल में नहीं मिला समय, आधे घंटे की चर्चा में नहीं मिला, अल्पकालिक जो दो घंटे की चर्चा होती है उसमें नहीं मिला, उनको इसके माध्यम से उठा सकते हैं अपन। किसके नियम? तीन सौ सत्तर के। इसके लिए स्पीकर को दस बजे का, दस बजे को, दस बजे, इसके लिए स्पीकर को दस बजे नोटिस देना होता है कि साहब देखो मैंने दिया था लेकिन ये मैं दिया था लेकिन ये समय नहीं मिला। सप्ताह में एक से ज़्यादा, सप्ताह में एक से ज़्यादा बार यह मुद्दा नहीं उठाया जा सकता। एक एक सप्ताह में एक ही बार इसके तहत तीन सौ सत्तर के तहत अपन किसी मुद्दे को उठा सकते हैं। ठीक है? बीस सांसदों का समर्थन चाहिए। चर्चा के अंत में संबंधित मंत्री इसका उत्तर देते हैं। ठीक? बीस सांसदों का समर्थन चाहिए, है ना? तो ये जैसे अपन ने इसको माइक्रो के रूप में जैसे पहले भी देखा चीज़ों को देखा, वैसे आप छोटा सा एक टेबल के रूप में बना लो, यहीं पे साइड में ही। ठीक है ना? इसमें जो अच्छी चीज़ें समझने वाले, वो क्या है कि प्रश्नकाल फेल हो गया, आधे घंटे की चर्चा फेल हो गई मतलब समय ही नहीं मिला, उसको नहीं पूछा जा सका, दो घंटे की फेल हो गई, ठीक है? बीस सांसदों के समर्थन से अपन इसको पूछ सकते हैं, लेकिन एक सप्ताह में केवल एक ही, और स्पीकर जो है अपने, उनको दस बजे से पहले अपन को ये नोटिस देना होता है कि साहब मैं नियम तीन सौ सत्तर के तहत अपन पूछूँगा, और स्पेशल मेंशन को राज्यसभा के अंदर अपन कहते हैं। ठीक है ना? तो इस तरह से इसका शॉर्ट एंड स्वीट अपने पास सटीक आंसर होना चाहिए, क्योंकि ये पूछा जाता है रूल नंबर तीन सौ सत्तर। ठीक है ना? प्रश्नकाल आधे घंटे, दो घंटे की चर्चा में नहीं पूछा जा सका। बीस सांसदों का समर्थन एक सप्ताह में केवल एक दिन उठाया जा सकता है इसके तहत मुद्दा, और स्पीकर को दस एम से पहले का नोट, दस एम से पहले संबंधित प्रश्न के लिए नोटिस देना होता है। समझ गए? ऐसे है ये नियम तीन सौ सत्तर मैंने यहाँ लगा रखा है नीचे। सारी चीज़ें वही है, उसमें कोई ऐसा नहीं है। नियम तीन सौ सत्तर में डायरेक्ट लगा दिया ऐसे। ठीक है? ये इसके अंदर रहा। फिर नेक्स्ट इसके अंदर अपन देखते हैं। अब देखो, एक चीज़ क्या होती है कि ये अभी ये बन गया संकल्प। देखो, अपने जब ये प्रस्ताव पढ़ने चालू किए थे, प्रस्ताव प्रस्ताव को बोलते हैं अपन मोशन तो मैं आपके सामने एक एग्जांपल दे रहा था बहुत ही अच्छा। क्या रिश्ता सेट कराने वाला कि देखो जी, हमारी लड़की आपका लड़का, ठीक है, प्रस्ताव आया, मोशन आया, चर्चा हुई, मतदान हुआ, फिर वो संकल्प बन गया, रिजोल्यूशन बन गया, और संकल्प में कोई विकल्प नहीं होता, अब तो इस पे कार्रवाई आगे होगी। समझ गए? तो अब अपन आगे संकल्प पे। सदन द्वारा स्वीकृत प्रस्ताव, है ना? सदन द्वारा स्वीकृत प्रस्ताव संकल्प रिजोल्यूशन कहलाते हैं। मतलब जिन प्रस्तावों को सदन ने स्वीकार कर लिया, जिन प्रस्तावों को सदन ने स्वीकार कर लिया, वो क्या बन जाएँगे? संकल्प बन जाएँगे। प्रस्ताव था हमारा कि भाई देख लो, लड़का लड़की ठीक है साहब, चर्चा वर्चा हो गई, सबने देख लिया, मतदान हो गया, बुआ जी ने, ताई जी, ताऊ जी, चाचा चाची, सबने, मामा मामी, सबने देख लिया, है ना?
भैया और दीदी ने तो देख ही लिया, फाइनल हो गया। फिर वो प्रस्ताव जो था वो क्या बन जाएगा? वो संकल्प बन जाएगा। वो जो मोशन जो था वो क्या बन गया? रिजोल्यूशन बन गया। वो प्रस्ताव क्या बन गया? वो संकल्प बन गया, है ना? ऐसे याद रखना अपने को, ठीक है? तो संकल्प तीन प्रकार के हो सकते हैं। कैसे? सरकारी सरकारी वो जो मंत्री मंत्री के द्वारा हो, वो सरकारी हो जाएगा। मंत्रियों द्वारा प्रस्तुत संकल्प सरकारी संकल्प होते हैं, ठीक है? अंतरराष्ट्रीय संधि होता है, संसद द्वारा सरकार के संकल्प में प्रस्तुत करती है। दूसरा, निजी सदस्यों के संकल्प, प्राइवेट मेंबर की जो किसी निजी सदस्य ने लाया था प्रस्ताव और फिर वो संकल्प बन गया, चर्चा हो गई, मतदान हो गया, तो फिर वो संकल्प बन जाएगा, तो निजी सदस्य का संकल्प हो जाएगा। इसके द्वारा कोई भी गैर सरकारी सदस्य जो मंत्रिमंडल का भाग नहीं, वो गैर सरकारी होता है। <coughs> सदन के समक्ष कोई भी विधेयक अथवा संकल्प प्रस्तुत कर सकता है। फिर सांविधिक, संवैधानिक नहीं है, सांविधिक, स्टेटुटरी। संवैधानिक का ट्रांसलेशन कॉन्स्टिट्यूशनल होता है और सांविधिक का स्टेचुरी होता है, लीगल होता है। विधि निर्माण से संबंधित संकल्पों को सांविधिक संकल्प कहा जाता है, ठीक है ना? विधि निर्माण, विधि मतलब कोई लॉ बनाना है ऐसे, ठीक है? तो सरकारी हो गया, संधि और समझौते संबंधित, प्राइवेट मेंबर हो गया, प्राइवेट मेंबर संबंधित कोई, और सांविधिक कोई कानून बनाना है, जैसे आपको जैसे मानो नरेगा कानून बना, राइट टू फ़ूड बना, राइट टू एक्ट बना, राइट टू हेल्थ है, इस तरह से, ठीक है ना? ये है। फिर अब अपन देखते हैं, बार बार मैं बता रहा हूं, जैसे चालू किया था अपन ने, प्रस्ताव और संकल्प में क्या अंतर होता है, तो अब तो आप अच्छी तरह बता ही सकते हो। सदन में औपचारिक रूप से प्रस्तुत किए गए मुद्दे, है ना, प्रस्तुत किए गए मुद्दों को प्रस्ताव कहा जाता है। फिर जिस प्रस्ताव को सदन स्वीकार कर लेता है उसे संकल्प कहा जाता है। तो प्रस्ताव सदन में प्रस्तुत होते हैं और जब वो प्रस्ताव स्वीकार हो जाते हैं सदन में चर्चा और मतदान के पश्चात, तो प्रस्ताव क्या बन जाता है? वो प्रस्ताव संकल्प बन जाता है। है? सभी संकल्प मूल रूप से प्रस्ताव होते हैं, है? जैसे अपन ने देखे, ये ये बीच वाला अपन ने देखा, ये मोशन, यूँ देखो इसको, ये मोशन है, ये मोशन, ठीक है, मोशन, और ये रिजोल्यूशन, ठीक है, रिजोल्यूशन। तो आप देखो कि यूँ देखो इसको, ये है मोशन, मोशन पे जब चर्चा हो गई तो वो हो गया रिजोल्यूशन। तो जो मान लो जैसे सौ मोशन लाए, ठीक है, तो सौ मोशनों के अंदर जैसे अपन ने देखा कि सारे पे सारे पे चर्चा और सारे पे मतदान हो गए, सारे तो नहीं बन पाए ना, कुछ ड्रॉप भी हो जाएँगे, तो नब्बे पे ही क्या हुआ, अपने को सहमति मिली, चर्चा हुई, सहमति मिली, समझ रहे हो, तो नब्बे पे मिली। तो अपन ने क्या देखा कि हर रिजोल्यूशन मोशन होता है, हर रिजोल्यूशन मोशन होता है। फिर मोशन तो होगा ना, प्रस्ताव आएगा तभी तो उस पर चर्चा हुई आगे, लेकिन हर मोशन जो है वो रिजोल्यूशन नहीं बन सकता, हर मोशन रिजोल्यूशन नहीं बन सकता। तो कुछ मोशन जो है वो रिजोल्यूशन बन जाते हैं। तो कहने का मतलब मोशंस की जो दुनिया है वो बड़ी है, रिजोल्यूशंस की जो दुनिया है वो छोटी है। भाई ये रिजोल्यूशन है, इनकी दुनिया छोटी है, ये मोशन है, है ना, ये मोशन है, इनकी दुनिया बड़ी है, ये सो है, ठीक है। तो देखो ये वो रिजोल्यूशन, मतलब ये, मतलब ये रिजोल्यूशन है ना, ये मैं बता रहा हूँ जिसको मैं यूँ डॉटेड कर रहा हूँ, मतलब ये रिजोल्यूशन बन गए। तो ये वो मोशन है जो रिजोल्यूशन बन गए जिनको मैंने डॉटेड किया।
है, इस डॉटेड, इसको मैं क्या लिख रहा हूँ, इस डॉटेड को, इस डॉटेड को मैं यहाँ लिख रहा हूँ, ये वो रिजो, ये वो ये वो मोशन है जो रिजोल्यूशन बन गए, है, ये वो मोशन है जो रिजोल्यूशन बन गए, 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 ये वो प्रस्ताव है जो संकल्प बन गए, ये वो प्रस्ताव है जो संकल्प बन गए, ये वो मोशन है जो रिजोल्यूशन बन गए। हैं, एक ही लाइन आपने नहीं करी, रिपीट मैं ही कर रहा हूं बार बार, नहीं आप सोच रहे हो यार ये बार बार रिपीट क्या हुआ, मैं तो कोई बटन भी नहीं दबाया ऐसे। तो ये वो मोशन है जो रिजोल्यूशन बन गए, ये वो प्रस्ताव है जो संकल्प बन गए, है ना। तो मोशंस प्रस्ताव इनकी दुनिया बड़ी, रिजोल्यूशन संकल्प इनकी दुनिया छोटी, है ना। ये संख्या में सौ है, ये संख्या में नब्बे। तो फिर अपन ने क्या देखा कि जो हर जो रिजोल्यूशन होता है ना, रिजोल्यूशन, रिजोल्यूशन संकल्प, वो मोशन होता है, लेकिन हर मोशन जो होता है ना वो संकल्प नहीं बन पाता। अब देखो ये जो स्पेस खाली रह गई ना, ये स्पेस खाली रह गई, ये वो मोशन है जो कि रिजोल्यूशन संकल्प नहीं बन पाए, ये वो प्रस्ताव है जो संकल्प नहीं बन पाए। और यहाँ पे अपन ने देखा ये वो मोशन है जो रिजोल्यूशन बन गए, ये वो प्रस्ताव थे जो संकल्प बन गए, ऐसे है, है ना। तो इसका रिवीजन करो, बार बार समझ में आ जाएगा। फिर क्या देखो, प्रस्ताव पर मतदान आवश्यक नहीं है, ठीक है, चर्चा नहीं हुई, मतदान आवश्यक नहीं, लेकिन संकल्प पर मतदान अनिवार्य होता है, तो संकल्प फिर विधेयक बनता है बाद में। फिर क्या, सरकार का किसी विशेष मुद्दे पर ध्यान आकर्षित करने के लिए सदन में प्रस्ताव लाया जाता है। फिर क्या संकल्प जैसे क्या उदाहरण है, राष्ट्रपति को पद से हटाने के लिए संकल्प आता है, रिजोल्यूशन, ठीक है, राष्ट्रपति को मतलब राष्ट्रपति को हटाना है, उपराष्ट्रपति को हटाना है, ठीक है। फिर अपन देखते हैं कि अनुच्छेद तीन सौ बावन इमरजेंसी लगानी है, तीन सौ छप्पन लगानी है, ठीक है, तो वो सब संकल्प के रूप में आता है। कोई विधेयक भी जैसे बनता है तो विधेयक भी पहले संकल्प के रूप में आता है, फिर वो विधेयक के रूप में आगे अपन जैसे देखते हैं कि स्वीकार होने के बाद फिर वो जो अपन ने देखे थे कि तीन वाचन होते हैं, प्रथम वाचन, द्वितीय वाचन, तृतीय वाचन, ठीक है, अनुच्छेद एक सौ सात में देखा था अपन ने प्रक्रिया में, है ना। तो द्वितीय वाचन समिति स्तर कहलाता है इस तरह से, ठीक है। तो ये अपन ने इसके अंदर देखा प्रस्ताव और संकल्प, है ना, मोशन एंड रिजोल्यूशन के अंदर डिफरेंस, समझ गए, ये चीज है। फिर नेक्स्ट अपन देखते हैं एक लीडर्स की बात आती है, leader of house, leader leader of house, ठीक है ना, लीडर ऑफ अपोजिशन, ठीक है ना, दोनों के अंदर, ठीक है। तो ये लीडर्स वाला एक अच्छा कॉन्सेप्ट है, इसको अपन नेक्स्ट में देखते हैं। ओके।